है आ-ठर्टे नर्म 18 कु इस्टार्ट करेंगे हमारे कॉर्स का गर हमारे रेमेनिंग कॉर्स और कि सबसे बड़ा चेप्टर बüstr चैप्टर में सेवेंटीव सब्सकोद कर नाम है दो जोडिड के मी पर-चेप्टर आए अगर arrow में स्टार्ट करेन। चेप्टर का नाव हमारे पास है एडवेंट आफ मॉडरन फिजिक्स सबसे पहला टॉपिक जो मेरे पास मॉडरन फिजिक्स में अगर शुरू होता है अगर आप लोगों ने नोट पे भी कभी दिखा हो तो एक definition आपको लिख भी नदर आए कि वो है Galilean Transformation की Galilean Transformation है क्या Galilean Transformation है तो गैलिएन Transformation है Transformation के अगर लफ़ देखोगी न तो Transformation के लफ़ का मतलब है Change करना यानि Transform करना, Change करना अब सारा definition करो, definition में क्या लिखा हुए? definition में लिखा हुए The conversion of coordinates of a particle from one inertial frame of reference to another inertial frame of reference is called Galilean Transformation अब अगर आप definition में आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कुछ भी समझ में ऐसे नहीं आएगा कि आप देखो, उसमें सिर्फ बोला हुए कि भाई, conversion of one inertial frame of reference to another inertial frame of reference बच जिसी इसको change कर रहे हो, वो कौन आपके पर frame of reference है, आप सोच रहोगे सर ये तो बताईए कि ये inertial frame of reference क्या है अगर आप लिख रहे हैं याप ये inertial frame of reference अब आप लफज देखो लिखाव है inertial frame of reference inertial तो मैं आपको थोड़ी धेर में बताऊँ लोगा अब आप से बहुता है, ये inertial को थोड़ी धेर के लिए रहने दो सबसे पहले देखो आपको तो ये पताऊने चाहिए frame of reference होता क्या चीज़ है होती ही गाजीज ये frame of reference दोनों चीज़े मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको frame of reference भी बताऊँगा मैं आपको inertial frame of reference भी बताऊँगा अब भी सिफ मैंने definition लेकिए आप गैलेलियन transformation की गैलेलियन transformation की जो definition लेकिए वो सिफ definition आप पढ़ो MCQ मैं अगर आप से बोले ना कि भाई MCQ मुझे बताओ गैलेलियन transformation है क्या, तो आप बोलो सुनो एक inertial frame of reference पर अगर आप change करो किसी और inertial frame of reference पर तो इस चीज़ को बोलो कि गैलेलियन transformation के अंदर जो न्यूटन की laws of motion है, थिरी laws of motion है वो सेम रहते हैं यानि उसमे कोई change नहीं है तो यह statement की तोर पर लिखा हुआ है कि भाई, all the three newtons law of motion remains the same in inertial frame of reference यह जो modern physics के start होती है, physics two parts में divide होती है, एक कहलाती है हमारे पास classical physics और जबके एक कहलाती है हमारे पास modern physics physics दो तरह के इसो में divide है classical physics, modern physics, newton की जो आप laws वगरा पढ़ते हो, यह सारे के सारे lie करते हैं कि इसमें classical physics में lie करते हैं, इसके बाद जो revolution आई, जो change आया, तो newton के laws के अंदर भी change आया, आपने frame of reference वगरा पढ़ा तो एक नई physics का दोर है, जो modern physics का लाता हो, जो आगे engineering लेवल पे या फिर आप master's लेवल के उपर discuss करते हो आम तोर पे, अभी तक जो आप लोगों ने त जो physics पढ़ते हैं, उस सारी एक से एक बात relate हुई भी थी, अब modern physics की बात को relate करना, आप लोगो थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, कुछ नए concept होंगे, तो सारी बातों को मैं डिसकर सरूंगा, जहां जो problem हो, आप उससे पूछ भी सकते हो, अच्छा जी, अब modern physics की बात करी, न्यूटन के laws की बात कर ली कि भाई, न्यूटन के laws जो हैं, सेम होते हैं, inertial frame of reference पर, अब आप सोच रहे थे हैं, आपके जहन में सवाल था, सवाल ये था कि सर, आप ये बताइए, कि frame of reference क्या है, तो मैंने heading लगाई यहां पे frame of reference, frame of reference जारा पढ़ना क्या लिखा हो है, आपके पाद ये axis आपने लिखा, x, y और z, सभी आपने axis बना दिये, अब इस axis से देखो, आप सबोसकर और इस point पे खड़े वे हो, अब आप देखो, ये point कितना दूर है, या ये x पे कितना दूर है, इसकी x direction आप बना सकते हो, ये point कितना ऊपर की तरफ आ रहा है, और कित कितना आगे की तरफ गया, यानि x direction में, कितना ऊपर की तरफ गया, इस direction में, y direction में, होते हैं, आप सरा point की value लिखते हैं, इस value लिखोगे, सबोसकर आपने लिखी value 3,2, यानि x की value 3 है, y की value 2 है, अब आप देखो, आपने ये जो measurement करी है, आपने बोला ना sir, इतना दूर वो से निकाला, यह आप देखो, यह जो system आपको नजर आ रहा है, x, y, z, यह आप system देखो, इसका नाम होता है, rectangular coordinate system, इस system का नाम लिखा है, मैंने rectangular coordinate system, अच्छा जी, यह जो system आपने देखा है, system को मैंने बोला है, इस आपने रेक्टांगुलर coordinate system, और यह में पाद टाइप है, किसकी, frame of reference की, frame of reference की एक type है, यानि आपने जो अपनी reading ली, यानि आपने अपनी values को major किया, किसी चीज़ के reference है, तो जिस चीज़ के reference से आप values को major करते हो, वो reference कह राता है, आपके पाद frame of reference, तो frame of reference जारा समझ नहीं कोशिच करना है, जारा definition भी पढ़ना, मेरी बात आपको अच्छा, अब frame of reference की, आपने कुछ types भी बढ़ी होंगी, frame of reference, एक तो मैंने आपको बता दिया, जो बता है कौन था, rectangular coordinate system, एक मैंने आपको बता दिया, इसके लावा, जो system होते है, अगर मैं आपको नाम लिखके भी लिखा हूँ, एक होता है, cylindrical coordinate system, cylindrical coordinate system, और एक होता है, polar पॉलर कॉर्डिने सिस्टम, ये तीन सिस्टम के मैंने आपको नाम बता दिये, यानि एक कैलाता है, rectangular coordinate system, एक कैलाता है, cylindrical coordinate system, और एक कैलाता है, मैंपा कौन सा, polar coordinate system, अच्छा, हमें जो deal करना है, हमारे लेवल के ओपर, foster secondary तक, वो सिभ हमारे पास जो discuss किया गया है, वो rectangular coordinate system इसके लावत, cylindrical और polar यो है, याप इंजिनिरिंग लेवल बे डिसकस करोगी, आगे जब आपके की फिजिक्स पड़ोगे, अब ही याप पढ़ने की जरुवती है, अच्छा, polar coordinate system यो है, वो मैस के स्टुरें ने पढ़ा होगा, complex number के अंदर, तो उनको थोड़ा बहुत वद सर्वेडरी बार के लिए जबाद आप की फ्रेमोफ रेफरेंस की हम चाहित पड़ता हैं जो हमारे पर यहं मौजूद है, अच्छा, अब प्ड़ेंच्छ अब canyon काया ने, शिल्क näkem पिजिक्वाने लिए में हैं, लिकिय हैं अब ह्ड़ाइज दीग संसने वाले बात ह या तो किस पर हो, rest पर हो, या move करें कैसे, uniform velocity से, यानि आपका frame of reference या तो rest पर हो, या move करें कैसे, uniform velocity से, तो उस frame of reference को बोलते हैं आप कौन सा, inertial frame of reference, और इसका दूसरा नाम आपके पार लिखावा है, जिसका आपने लिखावा है क्या, गैलेरियन frame of reference, या पर तीसरा नाम इसका लिखावा है क्या, Newtonian frame of reference, थोड़ा तो मुश्किल नाव है, तो मैं भी घबरा आगे, इसको देखके, अच्छा दी, frame of reference के आपको tabs लिखी वे भाई, इसको ये भी कह सकते हैं, इसको ये भी कह सकते हैं, इस तरह कि कोई भी बात आए, तो आप जबाब दे सको के, मेरा नहीं कहाले, इसमा को कोई समझाने वाली बात है, आगे बढ़ते हैं, सेकंड पॉइंट लिखा हुए, लाओ फिजिक्स होना body present in an inertia frame of reference, remain unchanged, आपको अभी भी बताया था, लाओ फिजिक्स की बात का रही था, न्यूटन के थर्ड थरी लॉज जो हैं, मैं लिखे भी चलो दिखा रहता हूँ, थरी लॉज ओफ मोशन, remain same, ये बात आपको मैंने बताई, बिल्कुल पहली डेफिनिशन में, तो वही बात आपको यहाँ पर बताया रहा है कि भाई, इनर्शेर फिर्म रेफरेशन में जो न्यूटन के लॉज हैं, वो क्या रहते हैं, same रहते हैं, थर्ड पॉइंट लिखा हूँ है कि भाई, linear और angular acceleration present in an inertia frame of reference is zero, अब देखो linear acceleration मतलब A is equal to zero, और angular acceleration मतलब A is equal to zero, क्योंकि उसने बोल दिया न, आपकी body या तो किस में है, rest में है, या फिर move करी है uniform velocity से, अब देखो rest में है, इसका मतलब जब भी acceleration zero, और move करी uniform velocity से जब भी acceleration क्या है, zero है, तो देखो एक point अगर आपने पढ़ा है तो दूसर पॉइंट आप खुद बना सकते हैं, भाई, इस वाले case में भी acceleration zero, इस वाले case में भी acceleration zero, fourth point आपको बताया क्या, कि भाई, force on a body present in an inertia frame of reference is zero, अब देखो force का formula होते हैं, F is equal to MA, अब देखो आपके पास जो acceleration है, वो acceleration ही zero हो गई, तो मास से multiply भी करो के, तो inertia frame of reference में जो force है, वो force क्या हो जाएगी, zero हो जाएगी, तो यही four point बन गया, आपके पाफ force on a body present in an inertia frame of reference is zero, आप बोलेगा है, इसकी कोई example तो आप हमें दीजिए, तो भाई, इसकी जो example है, वो example बड़ी simple सी, example मैंने आपके सामने लें की, motion of earth is the most common example of inertial frame of reference, तो एक example भी आपके पाफ मौझूद है, आप फ्रेम of reference में, अगर आप motion of earth को consider करोगे, तो वो कहलाएगी आपके पास inertial frame of reference की example, यानि इस तमाम की तमाम जो चार पॉइंट आपको नज़र आ रहे हैं, ना first, second, third, fourth, ये चारो के चारो पॉइंट exist करते हैं कि इसमें, motion of earth में exist करते हैं, अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं, अब देखो, जिस तरह के से आपने पढ़ा, inertial frame of reference, ऐसी ही यहाँ पर हमारे पाद मौजूद है, non-inertial frame of reference, अब आप सुचों के non-inertial frame of reference का है, तो चल्ली से इसके definition पढ़िए कर तमाम लोग क्या लिखी ही है, definition लिखे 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 लिखे, आपके पास such a frame of reference which move with non-uniform velocity, जिजाइर्सी बात है यहाँ यहाँ लिखे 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 लिखे, और अगर बुख करेंगा कैसे non uniform velocity ते लिखे लिखे लिखा लिखे, अच्छा जी law of physics on a body in a non-inertial frame of reference does not remain the same except the law of conservation, अब second point आपको पता है कि law of conservation जो है, बॉडी के अंदर law of physics जो हैं आपके पास किसी भी बॉडी के ऊपर non-inertial frame of reference पे वो exist नहीं करते यानी same नहीं रहते सिवाए किसके law of conservation के law of conservation आपने पढ़ी ना law of conservation आपने पढ़ा है mass law of conservation आपने पढ़ा है energy law of conservation आपने पढ़ा है क्या momentum इन laws के इलावा बाकि जो newtons के law हैं वो exist नहीं करते कि इस पे non-inertial frame of reference पे अच्छा जी अब इसकी जो simple example है वो example आपको बताएगे free fall motion is a most common example of non-inertial frame of reference इसके बारे में आपको बताएगे कि भाई free fall motion जो है most common example है कि इसकी non-inertial frame of reference की क्योंकि इसके इसके अंदर भी आपके जो velocity है वो velocity continuous ली क्या हो रही होती है increase हो रही होती है या velocity non uniform होती है अब ये कुछ मैंने आपसे बात करीब frame of reference की आपको inertial frame of reference बता दिया आपको non-inertial frame of reference बता दिया इसी बात को आप मजीद आगे बढ़ाते है अच्छा जी इसके बाद जो आप लोगों ने topic पड़ा होगा वो पड़ा होगा special theory of relativity इसके अंदर कुछ पॉसलेट्स हैं। पॉसलेट्स को ज़रा देखिए का पॉसलेट्स कौन कौन से हैं पहला आपके पा लेख लेखा हुआ आइन सैंड की special theory of relativity है यह सारी बात है ना हमारे level के ओप सिर्फ हमें बताई गई है हमारे पास ना इसकी derivation है ना हमारे पास इसका prove है जैसे इसके भी आगे formula देखोगे ना formula भी हमें direct बताई गई हम यह नहीं पूर सकते के भाई यह formula ऐसे क्यों है क्योंकि यह सारी बाते ना आप आगे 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 आप बैचलर्स करते हो या मास्टर्स करते हो तो उस case में आपको prove करा जाएगा हमारे पास अभी इस case में prove इसका नहीं है कि आपको मैं समझा सकूंग। सरी यह बात ऐसे हुई यह बात ऐसे हुई इस ने अपनी चीज को publish किया तो वो सारे चीज़े आप अभी नहीं समझो आपके लिए सिव अभी यह basic सी बात थे हैं कि भाई यह ऐसा होता है अच्छा अब देखो पहला जो आपके बाद लिका है उना principle of relativity principle of relativity में आपको बता है कि भाई there is no absolute motion every motion is relative to other motion अब यह बात बोलना के चाहरा है कि हर motion जो है relative motion है दोसे motion के अब इसका मतलब क्या है तो को relative का मतलब होता है कि आप जो है ना किसी के reference से relative का मतलब किसी के लिहाज से with reference to something okay relative का मतलब with reference to something अब जैसे इसकी मिसाल ऐसे कि आप earth पे मौजूद है आप earth पे एक point और दूसरे point पे चल के गए आप यहां तक पहुंच गए आप move करके गए लेकिन यह जो आपकी earth है यह अर्थ भी तो आपकी क्या कर रही है rotate कर रही है यह यह अर्थ आपकी जो अर्थ यह itself क्या कर रही है यह आप आगे की तरफ जा रहे हो जबकि यह जो earth है यह earth कहा जा रही है पीछे की तरफ जा रही है यानि आपकी motion relative हो गई किसके अर्थ के लिहाज से यानि आप अगर कहीं भी move करोगे तो हमेशा relative गई किसके लिहाज से अर्थ के लिहाज से तो यही इसका पहला point लिखा हुए ने क्या लिखा हुए there is no absolute motion absolute का मतलब होता है particular कोई particular motion नहीं, को absolute motion नहीं यहर motion जो है relative motion है दूसरी motion के और उसी के बारे में लिखा हुए कि law of physics exactly the same in all inertial frame of reference यह point आपको भार बर में पढ़ा चुका तो मेरा नहीं कहाले इसको दुबारा बताने की जरूवत है अचा इस बात को proof किस तरह किसे किया गया है अचा इसके बारे में आपको नाम बताया गया वो नाम ज़रा पढ़िए का क्या लिखा है अब ही मैंने class के start में आपको यह नाम बताया था गैलिलियन ट्रांसफोर्मिशन यानि अगर आप एक inertia frame of reference को दूसरे इनरिशर frame of reference पर शिफ्ट करोगे तो वो transformation के लाथी है Galilean transformation तो आप इस बात को यार रखो principle relativity को जिस postulate की मारश से प्रूफ किया गया वो क्या है आपके बाद Galilean and Lawrence transformation second point आप लोगों ने पढ़ा होगा principle of light का principle of light क्या है तो principle of light भी जल्दी से देखिएगा यानि speed of light की value constant value है और तमाम लोगों ने constant value पढ़ी है c is equal to 3 exponential 8 meter per second और यह आपके पास highest speed है जो कोई भी body exist कर सकती है जिस किसी भी body के पास मौजूद है या वो exist कर सकती है यानि highest speed है किसी भी body की जो exist करती है और वो है हमारे पास क्या speed of light अचा इस postulate को किस बेस पर आपने proof किया गिया तो उसका नाम हमें बताया गिया उस postulate का नाम भी आप तमाम लोगों देखिएगा यह लिखा हमारे पास this postulate is based on Michelson and mostly experiment Michelson interferometer पढ़ा है ना आपने Michelson interferometer light के ओपर उसने काम किया था आप नाइन में आपको पढ़ाया था Michelson तो उसी के experiment के ओपर यह postulate बेस करता है तो दो postulate आप दोनों postulate का नाम याद रखोगे यह बाद याद रखोगे भाई यह किस चीज़ पर बेस कर रहा है क्या इसकी values वगर है तो यह दो point हमें दिये गा है किसके special theory of creativity की इन दो points को देखने के बाद जो आप लोगों ने formula पढ़े ना वो formula देखते है सबसे पहला formula आप लोगों ने पढ़ा होगा time dilation का time dilation का formula लिखा हो है t is equal to t not divided by root 1 minus v over c का whole square second formula आप लोगों ने पढ़ा हो है increase in mass का m is equal to m not divided by root 1 minus v over c का whole square तीसर formula पढ़ा होगा है length contraction का l is equal to l not multiplied by root 1 minus v over c का whole square और fourth formula आप लोगों ने पढ़ा होगा है mass energy relation जो कि है e is equal to mc square अब आप बोलोंगे सर आप ने तिनी सारी चीज़े बोल दी एक सास में आपको बोल दी हमें दूसर कुछ समझ में नहीं आया तो भाई ये formula को मैं समझा रहा हूँ मेरे सासर मेरी बातों को focus करना समझ नहीं कोशी करना देखो m not जो आपको नजर आ रहा है ये कहलाता है आपके पर rest mass ये कहला रहा है आपके पास क्या rest mass यानि आपकी बोड़ी अगर rest में है उस वक जो mass है उस वक जो time है वो तमाम के तमाम जो चीजें है वो rest की चीजें के लाइन जिसको आपने not से लिखा है साही ना जैसे ये ल not है तो ये हो जाएगी जब आपकी बोड़ी की length की rest पे ये होगा जब आपकी body की rest time होकर rest कर या फिर move कर रहा हो अब वो move करेगा अगर velocity से तो क्या होगा तो ये जो mass नजल आ रहे है ना इसको बोलते है relativistic mass ये लिखा मैंने क्या relativistic mass ऐसे ही ये हो जाएगी मेरे पाद relativistic length मैं लिखे नहीं लिखाता है बना एक ये चीज़ बार बार repeat होगी और ये t कहलाता है अगर मैं चलो t लिख देता हूं t कहलाता है मेरे पाद क्या relativistic time अब relativistic mass, relativistic length, relativistic time क्यों बोल रहे हो जानी आपकी body अगर move करें चलो मैं इसको लिख भी देता हूं तक की point के तौर पर आपके पास safe रहेगा आपकी body अगर move करें near to the speed of light, near to the speed of light near to the speed of light to, अब वो speed of light के near कैसे होगा तो बात भी आपको बताता हूं कि उसका किस तरीकी से MC क्यों आ सकता है अब आप देखो यह तो formula जो नज़र आ रहे है, mass के साथ देखो लिखा हूं क्या increase होना यानि आपकी body अगर move करेंगी near to the speed of light तो आपका body का mass है वो mass increase होगा यानि heading लिखी भी न, increase in mass, देखो time के साथ लिखा हूं time dilation, time dilation में dilation के लफ़स का मतलब यहां पे है delay आपने देखा है न, अकसर होता है कि यार देर हो रही है, delay हो रहा है, बहुत जल्दी कर दो हो रहा है, time बढ़ा है, increase हो रहा है यानि उपर वाले जो तो formula नज़र आ रहे है, दोनो increase के लिए, increase in mass, increase in time जबकि नीचे वाला formula नज़र आ रहे है, length contraction यानि आपके पाद जो length है, length reduce होगी, length कम होगी, तो यह लिखा हो है कि भाई, आपके जो length है, length reduce हो जाएगी, तो तीसरा formula देखा हो, formula में change भी है, क्योंकि यह formula multiply हो रहा है, L0 के साथ, तो यह reduction in length को शोग कर रहा है, जबकि 4 formula हो लिखा है, आपके पाद मास energy relation, यह formula तो आइडिया हो जाएगा कि आगे किस तरी किसे deal करना है, सवालात किस किसम क्या हैंगे आपके पास, तो सवाल देखते हैं जरा, सबसे पहले तो एक सवाल आपके पास आया, तब हम दो सवाल देखियों, और सोचे इसका क्या जवाब हो सकता है, सवाल मैं आपसे बोला किया सवाल बड़ा असा सवाल था सवाल मैं आपसे बोला, इफा बोडि ओफ मास, एम नाट या एक बोड़ी है, जिसका मास आपको बता रहा है, सर इसका मास है, मूविंग बित रिलेटेविस्टिक स्पीड, साएड़ी, अब वो जो बड़ी है, ये आपकी बॉडी मूफ कर रही है एकवल तो दा विलासिटी ओफ लाइट तो यह बॉडी कहलाती है यह यह चीज़ कहलाती है आपके बार रिलेटिव स्टेग इस बिलासिटी इस एकवल तो दा स्पीड आप देखो मास का फामला हमारे पास का मास का फामला है मैंने फामला लेकर रिखा दिया अब देखो उसने आपको बोला भाई रिलेटिव स्टेग स्पीड का मतलब है कि इसकी जो विलासिटी है यह स्पीड आफ लाइट के बराबर है यानि वी बराबर है सी के इस वी की जगह पर आप सी पुट कर दो तो फामला क्या में जाएगा अच्छा यह सवाल जाएगा पूरा मैं खुछ सॉल्फ करके दिखा रहा हूं मना जब आगली बताफ़ आपके पास सामने अगर इससे सवाल है आप डैरेक उसका जवाब लग को बिखार गे तो एल्टीमेट वाइंटर क्या यवल सब्सक्राइगा बचेगा जवाशे में युव्ड गाएगा था जाता बार की पास किने बार इसकुरा जेएगा अब आप देखो इसी किसिम का जो सवाल है ना अगर मैं सवाल लिखों आपके सामने time का चलो मैं time वाला case में आपको बता हूं time का formula भी का है time का formula भी है t is equal to t not divided by under root 1 minus v over c का whole square अब देखो time वाले case में भी अगर वो move करेगा कैसे relative state के speed से तो जो time है उसका वो time क्या बन जाएगा infinity बन जाएगा अब आपने देखो condition बना लिए अब आपको direct याद रहेगा जबकि length वाला case जो है length वाला case आगे आएगा तो length वाला case में भी आपको बताता हूँ length वाले case में क्या होगा इस सवाल को समझ के आगे बढ़ते हैं एक और सवाल आप तमाम लोग की स्कीन के अपर यहाँ पर मौजूद है इस सवाल को देखिएगा और solve करके कोशिश चीजेगा और अपने पाद answer लिखिएगा कि आप लोग के पाद answer क्या रहा है अगला mc के आप तमाम लोग के सामदे है सवाल में बोला क्या गया आप से सवाल देखते हैं अदरा सवाल में आप से बोला if an electron moves with 0.8 times of c यानि velocity आपको बता रहा है यानि v is equal to 0.8 times of c अचा है पूरा यह एक numerical की तरह का सवाल है पूरा एक समझ लीजिए numerical ही है सवाल को solve करना पड़ेगा अचा जी अब उसमें बोला कि its mass will be dash इसका mass बता दो यानि क्या बता दो आप से बोल रहा है m बता दो m कितना होगा अचा m निकालने से पहले सबसे पहले देखो कभी भी इस साना की condition है ना c is equal to 0.8 times of c इस c खोला के divide कर देना यानि इसको ऐसे लिख देना v upon c is equal to 0.8 ऐसा क्यों किया जवाब आपको थोड़ी देर में दोंगा अचा आप से बोला mass निकाल के दिखा दीजे अच्छा जी अब इस सवाल को चलो solve करके देख देख पूरा क्योंकि पूरा ही एक numerical है सवाल मैंने लिखा m is equal to m not formula मैंने लिखा m is equal to m not divided by under root 1 minus v over c का whole square अब आप देखो आपको ये नजर कौन आ रहा है आपको ये नजर आ रहा है v upon c इस v upon c की जगह पे आप पूरा क्या रख सकते हो इस पूरे की जगह पे आप रख सकते हो आपको ये नजर आ रहा है वहां पर आपने रख दिया 0.8 को तो ये देखो ये बन जाएगा m not divided by under root 1 minus 0.8 का square अब देखो सबसे पहले आप 0.8 का square करोगे तो आप लोग इतने बड़े तो हो गए हो अब आप लोग को square करना आ गया तो आप decibel को जम कराते हो दो दफार ये बन जाएगा decibel यहां पर आ जाएगा तो answer बन जाएगा 0.64 मेरे खाल में इतने तो आप लोग genius हो कि आप लोग कर सकते हो तो divide में आ जाएगा मेरे पास 1 minus 0.64 अच्छा जी 1 में से 0.64 को अगर आप minus करो तो basic calculation तो आप लोग कर सकते ह 0.36 यह इसका answer बन गया 0.36 minus करके देख लेना simple calculation करी कि 1 में से 0.64 को minus कि तो answer आप 0.36 अच्छा जी अब 0.36 को आप कैसे लिख सकते हो 0.36 को मैं लिखने का तरीका बता हूं यह देखो 0.36 इसको ऐसे भी लिख सकता हूं 36 upon 100 कोई मसले के बाद थोड़ी है क्योंके तो decimal के 0.36 को आप लिख सकते हो कैसे 36 upon 100 तो मैंने यही काम किया मैंने यहां से decimal को हटाया और decimal को हटा के मैंने इसको ऐसे लिख देखो m not divided by under root 36 upon 100 अब आप देखो आपको जैसी आपने लिखा 36 upon 100 है आप बोलेंगे सर अरे सर हमें तो यहां पे square root याद आ गया सर इस square root कैसे याद आ गया सर यह 36 का square root हमें पता है 36 का square root होता है 6 सर 10 का square root हमें पता है 10 का square root होता है हमारे पास 10 इस 10 को बोला भाई तुम उपर चले जाओ तो यह बन जाएगा क्या 10 upon 6 साथ में लिखा है m not मेरे ख्याल में अब तो आपको calculation सबज में आ जाएगी यह देख सब्सक्राइब अगर कोई भी सवाल है तो आपको इतीनी basic calculation करने पड़ेगी जो आप लोग की help करेंगा और सवाल का जवाब easily कर सकते हो इस सवाल को देखके मज़ीद आगे बढ़ते हैं अगला सवाल आप अवाम लोग की स्कीन के अपर मौजूद है इस सवाल को देखिएगा और जब आप सोचेगा इसका जब आप क्या हो सकता है चलो यह सवाल देखते है ना रहा इसको उससाब सो बोला as compared to the distance measured by an observer and earth observer on earth होगा यह एन लिकावा है on earth the distance from the earth to star measured by an observer in moving a spaceship world seem dash अब यह बोलना के अचार है जब आपको देखिएगा आप देखो यह आपके पास आपकी यह अर्थ है सभी अर्थ से दूर है यहाँ पर star मौजूद है स्टार मैंने ऐसे बनाया यह रहा मेरे पाथ star अचा इन तोबों के में दिरमानकों जाय बना थे इस कुछ ने कुछ दिर्सन्स है अच्छा है अचा इस दिश्सन्स को मैंने बोल दिया आपके पास क्या i niin क्यों अले या ly'd le lent बोल दिया अब यह western spaceship में बैठके जा रहा था यह इसके पास एक स्पेस शिप है जिसको उडन सक्षितरी आप लोग बोलते हो इस पेस शिप एक मौझूद है मेरे पाद आचा जी इस पेस शिप में यह स्पेस शिप आले ने यह मूफ कर रहा है आचा इसकी कुछ नहां कुछ इसस्पीड होगी यह मूफ करता है अगर मूफ कर रहा है अब यह अगर इस डिसंस देखेगा यह ले जो डिसंस यह डिसंस ऑप नजर आ रहा है यही तो आपके पार length contraction का formula है कि अगर आप relativistic speed से move करोगे तो जो distance है वो distance आपको short नजराएगा आपने formula पढ़ा है ना length contraction का length contraction का formula क्या पढ़ा है कि छलो मैं फॉर्मला भी आपको लिखके दिखा तो मैंने heading लगाई length contraction, length contraction का formula है L is equal to L0 under root 1 minus v over c का whole square आप देखो contraction का लफ बता रहा है कि जो length है वो length आपके पर reduce होगी length कम होगी तो मैंने यही लिखा कि सब्सक्राइब का नजराएगा तो देखो अब जो distance को नजराएगा वो distance कैसा नजराएगा smaller distance नजराएगा यारी space ship अगर उस चीज को देखेगी तो वो जो distance है वो distance आपको कैसा नजराएगा distance को short नजराएगा या फिर smaller नजराएगा तो इसकिम कोई सवाल अगर आपके पास आएगा तो आपके पास आएगा तो आप इसको जबानी पढ़के आप जवाब दे सकते हो इसी टॉपिक को देखते हुए इसी टॉपिक को देखते हुए आगे बढ़ते हैं अब जोगला अब देखी है क्तिम आएमने हैं मेरे पास इसी टॉपिक ज़ड़ा देखते हैं सबस्पेदर तो देखो मैंने कigo मैंने किया गया मैंने एक रेक्टेंगुलर बोडी कुंसिडर करी यह मेरे पाद है एक निफसेọn बड़ते हैं आप एक जगह से ऑपनिक नजरारी हैं यह राउते हैं कि अंताली तुरन ने हम रहुता हैं जगह ने उसे चाज़ा रहा है कि अ लिए जगे सब भी सेखेड़ आप में लाउते हैं यह ब्लैक कलर की मैंने इस पे कोटिंग कर दी यानि मैंने इस पे कर दी क्या कोटिंग ब्लैक कलर की आचा जी आप बोलेंगे सर आपने ब्लैक कलर की क्यों की क्या फाइदा हुआ इसका भी आपको बताता हूं जब आखी देखना मेरी बात को अब देखो मैंने एक काम ये किया कि मैंने इसके अंदर लाइट को एंटर किया इसमें लाइट एंटर हुई अब देखो क्यूंकि इसके अंदर जो कोटिंग हुई भी थी वो ब्लैक कलर की कोटिंग हुई भी थी और ब्लैक कलर की आपने खास बात पढ़ी है ना आपने खास बात क्या पढ़ी है ब्लैक कलर की ब्लैक कलर जो है लाइट को क्या करता है एब्सॉर्ब करता है ब्लैक कलर की खास बात ये कि अगर आप ब्लैक कलर पे लाइट को इंसिडेंट कराओगे तो ये लाइट को क्या करेगा एब्सॉर्ब या पिल्को रीख आए इस्की तेटिक्निस आपको निखानी या जी आप होफिग सKKàng क्लाशी निया और जाता हुआ तो वो light को क्या कर लेगा? एबसॉब कर लेगा अब ये जो चीज है ना ये चीज ज़रा देखने ये कहलाती है आपके बाद black body radiation black body radiation के ज़रा इस बात को भी देखते हैं आप देखो इसने light को एबसॉब कर लिया आपने light को incident कराई incident कराने के बाद इसमें जो भी light गई थी वो सारी की सारी light इसने absorb कर ली आपने light को incident करा है light को एबसॉब कर ली अब अगर इस cavity को मैं heat करना شुरू करू 우와 यानि मैंने इसको अगर heat करना शुरू की अज़े एब इसको heat करूँ तो जो radiation इसने absorb करी थी वो ही radiation अब यहां से क्या कर देगा emit कर देगा यानि जो light इसने absorb कर ली थी जब आप इसको heat करोगे heat करने की वज़े से radiation emit करेगा यह जो radiation emit करेगा इन radiation को आप बोलते हो कौन सी radiation black body radiation क्योंकि यह black body ने radiation को emit किया तो इस वज़े से इसका नाम आपने रखा black body radiation और यही मेरा टॉपिक है अब जो second black body radiation का definition बढ़ेगा तरह क्या लिखी वे definition में आपको बता हूँ definition में आपके पास लिखा when a black body is heated अगर आप black body को heat करते हो then it will glow and radiate energy यानि कुछ radiation को emit करेगा जिसका नाम उसने रखा जिसका नाम उसने क्या रखा या तो इसको आप बोलोगे black body radiation या फिर इसको बोलोगे cavity radiation या इडिएशन को क्या करेगा, इमिट करेगा, अब आप सोच रहों कि sir आपने ये तो बता दिया कि sir black body radiation क्या होती है, आप थोड़ा से इसको भी explain कर दीजे, कुछ definition बगरा बता दीजे black body की, black body की definition भी देखते हैं कि black body क्या होती है, black body की definition पर नजरा क्या लिखी भी है, black body की आपने कोईले को आप बोलते हो कोईले की जो कोईले का कोल का जो ब्लैक कलर होती है तो इसकी के पार्ट रिमेनिक पार्ट जिसको आप लैंप ब्लैक बोलते हो उसकी आप आम तोर पर कोटिंग करते हो तो दो चीजे तो पहले याद आताना ब्लैक बॉड़ी रेडिशिटियो और ब्लैक बॉड़ी डिशन अब आप सोचे हो कि सर अगर मेरे पर डिपेंड नही पॉन यानि ब्लैक बॉड़ी रडिशन जो सिर्फ चीज चीज पर डिपैंड करती है वो क्या है तेम्टरिचर है यानि अगर आपके पाथ एक बॉड़ी है ना आपने बॉड़ी को हीट करना शुरू किया आप अगर इसको कम हीट करोगे तो रडिशन की वेवलेंड फ्रिके नहीं करती है तो देखो आप लोग को दो पॉइंट सीखिने को मिलें यहां पर अभी ता करेक्टरिसिक्स में आगे मजीद दो पॉइंट और मेरे पास और हैं चारों पॉइंट मुझे आपको बताने हैं सेकेंड पॉइंट के बाद मैं थर्ड पॉइंट आप से शेर करू दीगा ब्लैक बादी डिशन लाइस इन रिजेन ऑफ इन फ्रेरेट इन विजिबल लाइट अब आप लोग ने कुछ रिजन पढ़े ना विजीबल लैट और इंहर रैड जॉब कर आप लिखा हुआ है कि अब आप लोग ने कुछ लिग ने पढ़ा होगा वाइलेट इसको बोलते हो अनुट्रा वाईलेट रेस ईजन पढ़ाओनौं। कुछ कहता है, आपके पास इंफरेड में इसका होता है, dead इल्ट्राब्रेट की प्रेकंशी काम होती है, यह एयुटे है सिख्टेञ्टर में अर्ट्रेलिय बायुटर नाम्य बताहूंगा फर्द बॉय्क इंद में लाय कि इस चाहः पस है रॉय ब्लाइक दिवा यूसेसे ही बहुत सारी रेडिशन होती है डिफेंट वेवलेंट की और ग्रूप अफ रेडिशन होती है जिसको इसने एक्स्प्रेन यह पर किया है यह चार फोर्ट पॉइंट है जारा डेप मैं इसके नहीं जाओंगा यह चार सारा के पॉइंट मेरे पास हो गए करेक्टर्स इसको देखने के बाद तो मेरे पास इसका एक ग्राफ मौझूद है इस ग्राफ को देख लीजिए ग्राफ मैं आपको बनाना नहीं सिका रहा है ग्राफ के बारे मैं सिर्फ टार एक बात बता रहा हूँ वो ग्राफ दर देखिएगा अच्छा तीन ग्राफ जो intensity है वो intensity भी ultimately क्या हो रही है increase हो रही है आप इस बात पर भी गोर करो यानि जैसे से कौन बढ़ा temperature बढ़ा वैसे वैसे आपकी intensity बढ़ते जा रही है यह रहा किराफ temperature बढ़ने से आपकी क्या बढ़ रही है intensity बढ़ रही है जबकि जो wavelength है आप देखो पहले वाले की maximum wavelength है वो इस जगह पे आ रही है दूसरे वाले की maximum wavelength वो इस जगह पे आ रही है यानि जो अगर temperature बढ़ा देखो temperature आपने 1000 से कितना किया 2000 किया तो आप देखो आपकी intensity बढ़ी लेकिन जो wavelength है वो wavelength क्या हो गई कम हो गई अब देखो जब तीसरे graph पे गए तो तीसरे graph पे देखो यह जो point आपको नज़र आ रहा है इस point पे देखो intensity सबसे ज़ादा लेकिन जो wavelength की value आ रही maximum wavelength की value वो maximum wavelength की value क्या हो गई और ज़ादा कम हो गई तो यह कुछ relation है इस relation को ज़रा पढ़ना है तो यह graph लिखा आप आपके पास graph क्या लिखा आप ज़रा पढ़िएगा intensity of radiation will increases with the increase of wavelength up to a certain extent and then increase क्या मतलब है इसका अब देखो सबसको रो red वाले graph को देखो इस red वाले graph को देखो जैसे जिसे आप right की तरफ बढ़ रहे हो जैसे जिसे आप right की तरफ बढ़ जारे हो आपकी जो intensity है वो क्या होती जारी है इंक्रीज होती जारी है एक maximum point है का जहाँ पे maximum है यह maximum intensity है इसके बाद देखो यह graph वापसी कहा हा रहे है लेकिन होसकता है अब लोगो बोरिंग लगे क्योंकि आप दोग फिजिस बिलकुल बोरिंग की सिंग भी पढ़ रहो हुआ। आप लोगो के लिए इंट्रेस्टिंग घे लिए लेगें लेगा है। अगर आप इंजिनिरिंग करते हो, मेकनिकल इंजिनिरिंग में अगर आप आते हो तो इसका पूरा एक चैप्टर मौजूद है, हीट ट्रांसफर के नाम से, वो चैप्टर जब आप पढ़ोगे ना, उसमें आपको बहुत सारी चीजे सीखने को मिलेंगी, उसमें आप यह सार बॉरिंग किसिंग के लॉज हैं, लेकिन लॉज आपको पढ़ाने पढ़ेंगे, जादा डेप में मैं आपको समझा हूँगा नहीं, आपको लॉज बताता हूँ, जारा लॉज देखिएगा, बलैक बाटी रडिशिन कंसिस्ट आफ फोर लॉज, यानि बलैक बाटी भी तैंपरेचर के दरम्यान, यानि वेवलंट उफ बलैकबट डिडरेडिशन इस इन्वर्सली पॉइट वडर्शल टू दा टेंपरेचर, यही आपको बात बतायी गयी है, वह बात क्या बता रह रहा है कि व्वेवलंड कॉर्सपॉंडिंग टू दा मैक्सिमम वेवलें लेम्डा M, इस इन्वर्सली वोचल टू तो एपसिल्यूट टेंप्रेचर, अब क्या मतलब है इसका, अच्छा सबसे पहले तो देखो, जब आप टेंप्रेचर बढ़ा रहे हो, तो वेवलेंड क्या हो रही है, कम हो रही है, इसी बात को चलो, मैं एक्स्पेंड भी आपको क आपको टेंप्रेचर सundo याक्र मेंछ आपंगाज को क्या होती नisar आ रही है, आपको वेवलेंड कम होती नजर आ ही है आप दिको गराफ में, अगर आ बात करो यह अगरा ग्राफ मेरे पास, इस गराफ को अगर आप देखो, इस गराफ को आपको आपको देखो, लिरेखो अच्छा जी, अब अगर ये relation का sign हटा हो गया, proportion का sign हटा हो गया, तो क्या आजाता है, constant आजाता है और इस constant की value क्या, तो constant की value आपको बता रहा है, भाई, constant की value है, वो value है, 0.0029 constant की value आप याद रखना, constant की value पूल सकता है, तो ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो, lambda, directly proportional to 1 upon t, proportion हटा हो के तो constant रहागा, 0.0029 upon temperature, temperature को multiply कर दो के तो बन जाएगा, lambda t, is equal to 0.0029, अक्सर मैंने mcu में देखा है, mcu भी ये पूछ लेता है, कि when displacement log की कौन सी statement सही है, तो, sorry, कौन सी mathematical form सही है, तो option में अगर आपको ये दिया हूँ है, तो आप ये भी option लगा सकते हैं, यानि, lambda और temperature को अगर multiply करोगे, तो जो answer आएगा, वो answer हो जाएगा, मेरे पास क्या, 0.0029, तो इस तरही के भी बोल सकता है, मैं यहाँ पे side में लेकर रहा हूँ था कि आप Stephen's law, Stephen's law किया बोलता है, तो जल्दी से इसको पढ़ लेते हैं, अच्छा जी, अब इसने relation बताया है कि इसका intensity of radiation is directly partial to the fourth power of absolute temperature, यह देखो, intensity of radiation, directly partial, fourth power, fourth power of temperature का मनला है कि temperature की power 4, तो यह second law है आपके पास, जिसका नाम आपने रखा हूँ है, Stephen's law, and intensity of radiation is directly partial to the fourth power of the temperature, अब इसको character partial to the fourth power of temperature, अच्छा, अब आप देखो, यहां से proportion हटा होगे तो, तो आप देखो, खुद genius आप जवाब बता सकते हो, कि sir, this MCQ का जो correct जवाब होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, one होना चाहिए, यह absorption power of perfect black body is one, इसी के बाद, एक और MCQ, यह MCQ भी देखते है, on a hot day or in hot climate, white cloths are worn because they are good dash, अब देखो, आपके पास दो आदमी थे, अब एक ने white color की कप्रे पहने वे थे, और एक ने black color की कप्रे पहने वे थे, और एक ने black color की कप्रे पहने वे थे, black color यहांपे, क्योंकि black पीछे की इसकी ने, तो black नेज़न ने आए, और मैं इसको blue बना रहा हूँ, अक्सर होते है न, गर्मी हो रही हो, बिल्कुल सूरज तप्ती भी धूपो, और उसके अंदर अगर कोई black color की कप्रे पहने कर आजाए, तप्ती भी धूपो, और आप दो शक जा रहे हो, एक ने white color की कप्डे पहने में हो, और एक ने black color की कप्डे पहने में हो, जिसको ब्लू से शो किया हूँ, तो आप अक्सर होते हैं, गर्मी में मना करते हैं, भाई, गर्मी में तुमने black color की कप्रे पहने ली है, वो देखो पागल, इसको आप ऐसे बहुते हैं, वो देखो पागल, black कप्ड़े गर्मी में पहने के जा रहे हैं, तो क्यों बोलते हो अब वजह क्या है, देखो black color की खास बात यह कि वो good absorber है, अगर आप black color की कप्ड़े पहने हो तो यह good absorber है, यह light को क्या करेगा, अब गर्मी में अ रफ्लेक करेगा, या जब light को रफ्लेक करेगा, तो ultimately जो heat waves होंगी, जो infrared radiation होंगी, उनको भी क्या कर देगा, रफ्लेक कर देगा, इसलिए कहा जाता है कि गर्मी के अंदर हलके रंगे कप्ड़े पहने चाहिए, यह ऐसे white color है, light blue color है, इस तरह रंग कप्ड़े पहनो, और सर सर्जियों में तो आपको सूरज की धूब अच्छी लगती है, सर्जियों में आपको वही रइडिशन अच्छी लग रही होती है, तो सर्जियों में आप ब्लै कप्ड़े पहनो तो तो सही है, अब reason क्या है तो reason आपको बता रही है, black color आपके बगड एब्सॉर्बर है, white color good reflector है, अब आप देख लो इस सवाल में, कि उसने बोला hot climate के इंदर आप किस तरह की कपड़े पहनते हो, white कपड़े पहनते हो, क्यों पहनते हो, तो कि वो क्या होते है, good reflector होते है, यहां पहुँच के आपका chapter 17 का lecture अपना complete करते हैं, यह first lecture था हमारा, उमीद करते हैं, तमा लोग अपना खेर रखिएगा, आला हाफिस,